हाई गाइस मेरा नाम है साफ और आप देख रहे हैं हमारे योटिप चैनल टेकरेडिस को या फिर सुपर अमुलेट या फिर लिक्विड अमुलेट या फिर डायनेमिक अमुलेट तो आखिर ये सारे टर्म्स होते क्या है और गाइस क्या ये हमारे लिए जरूरी है या नहीं आज की वीडियो में हम लोग इसी सब के बारे में बात करने वाले हैं तो चलिए गाइस हम वोग LCD display की बात करें तो LCD display में होता कि है कि उसमें बहुत सारे layers होते हैं कहाने का मतलब क्या हुआ कि सबसे पहले उसका जो light up layer होता है उसके बाद फिर क्या होता है कि उसमें polarizer होता है फिर liquid crystal होता फिर उसमें color produce करने के लिए एक layer होता है तो यह सारे layer को मिला करके LCD display तयार होता है और जब हम लोग अपने phone में कोई साभी video या फिर gaming खेलते हैं या फिर media consumption करते हैं तो हम लोगों को जो भी content दिखता है इसी display पर दिखता है अब guys हम लोग समझते हैं कि AMOLED display कैसे काम करता है अब guys यहाँ पर AMOLED display में क्या होता है कि हर एक pixel का अपना light होता है मतलब कहने का क्या होगा कि हर एक pixel light up होता है और वो color को produce करता है इसमें back से कोई light देने की ज़रूरत नहीं होती है अलग-अलग pixel, अलग-अलग light को produce करता है अलग-अलग images को बना सकता है अब guys आप लोग उन्हें दिखा होगा AMOLED display में black का जो level है बहुत ही ज्यादा अच्छा होता है LCD के मुकाबले LCD में हम लोग उको थोड़ा सा grey type का दिखता है लेकिन हम लोग वही अगर AMOLED display का use कर रहे है तो guys अगर जो उसमें black color दिखता है तो black का जो level है एकदम deep black होता है यहाँ पर display पर black को show करना है अब black को show करने के लिए उसको light up होने की जरुरत नहीं है वो जो pixel है जिस-जिस pixel पर black show होना है वो जो pixel है off रहेगा तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं black का जो level है LCD के मुकाबले कुछ जादा ही बेतर मिलता है हम लोगों को AMOLED display में तो अभी हम लोग ने देखा कि LCD और AMOLED display कैसे काम करता है मैंने बहुत ही स्थॉर्ट में बताने की खोशिश की है अब यहाँ पर हम लोग देख सकते हैं कि AMOLED का और भी ज्यादा benefit है कहने का मतलब यहाँ पर AMOLED में जो हम लोगों को color जो दिखते हैं बहुत ही ज्यादा punchy होते हैं बहुत ही ज्यादा attractive हम लोगों को दिखते हैं as compared to LCD लेकिन LCD के भी अपने कुछ benefit होते हैं LCD display जो है वो natural color को produce करता है अब आप लोग जब भी कोई से भी phone में LCD display है और जो दुसरे phone में है जो की AMOLED display लगा हुआ है तो आप लोग जब भी camera comparison करेंगे तो आप लोगों को दिखने को मिलेगा कि LCD display वाला जो phone है वो natural color दिखा रहा है और AMOLED वाला थोड़ा साल color को जो enhance कर देड़ा है मतलब कि उसको और पंची बना देड़ा है तो ये दोनों के pros और cons है अब हम लोग बात करते हैं कि super AMOLED क्या होता है AMOLED display में एक display का layer होता है और दूसरा होता है touch का layer और वहीं हम लोग बात करते हैं super AMOLED में या फिर liquid AMOLED तो ये सारे display क्या होते है तो ये सारे display है इनके नाम को change कर दिया गया है यानि कि company जो है हमारे साथ खेल खेल रही है अब यहाँ पर खेल खेलने का मतलब क्या हुआ है कि हम लोगों के बीच में confusion create किया जारा है एक hype create किया जारा है कि हमारा जो display है ये liquid AMOLED है इसके नाम से जो है आप लोगों को confusion होगा कि अरे भाई ये जो है liquid AMOLED display है इसमें कुछ ज़रूर खास होगा अब काईस आप लोगों ने सुना होगा कि liquid AMOLED या फिर fluid AMOLED तो इसमें क्या होता है कि हम लोगों को marketing terms का यानि कि hype बनाने के लिए इस terms को use किया जाता है company की तरफ से अब यहाँ पर आप लोगों को नाम से ही पता चलता होगा कि यहार dynamic AMOLED है तो यह ज़रूर कुछ बेतर display होगा और ज्यादा मतलब कि अच्छे content को produce करेगा अब वही liquid AMOLED है तो आप लोगों के mind में सवाल आएगा कि यह जो display है बहुत ही जादा color को अच्छा produce करेगा यह display वाले phone को लेना चाहिए लेकिन हम लोगों को यहाँ पर confuse नहीं होना है क्योंकि यह company यह ऐसा करती है इस दिए हाइप बननाने के place हाइप करेट करने के साथ आप लोगों को नाम से पता लगता होगा कि Dynamic AMOLED है यह fluid AMOLED यह liquid lawsuit है तो आप में लोगों को नाम से पता लगे दिए कि यह आफ्क्या डिस्पेले होूगा हम लोगों को ये particular display वाले phone को लेना चाहिए हम लोगों को super emulate वाले phone को अब छोड़ देना चाहिए तो guys इसी का जो नाम change करके company ने अलग नाम रख दिया सिर्फ हम लोगों के बीच में एक hype create करने के लिए तो guys उमीद करता हूँ कि आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि ये सारे जो terms है कैसे काम करते हैं और जो basic display के जो technology है वो कैसे काम करते हैं तो guys उमीद करता हूँ कि आप लोगों को वीडियो पसंद आए होगा अगर वीडियो पसंद आए तो इसे like करना शेर करना और साथ ही साथ अगर मेरे चैनल पर आप लोग नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए गुडबाई